नमस्कार फ्रेंड, ONLINE TIPS HINDI में आपका स्वागत है। मैं हूं Indrabhushan Kumar. जैसे कि आप लोग इस वीडियो के थंबनेल में देखें कि आज का वीडियो किस टॉपिक पे होने वाले हैं। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे एक ऐसी कंपनी के बारे में जिसका आईडी पासवर्ड आप लोगों को बिल्कुल फ्री में मिलता है। ठीक है, आईडी पासवर्ड बिल्कुल फ्री में मिलता है, आपको एक भी रुपया आईडी पासवर्ड का नहीं देना होता है। उसके बाद आपको जो इसमें सर्विस मिलते हैं, इसमें बहुत सारी सर्विस देखने को मिलते हैं जो कि आपको हम लाइव दिखाएंगे। और इसमें सबसे बेटर जो सर्विस है वो है आधार का। जैसे आप लोग इस कंपनी के द्वारा आधार का काम लेते हैं तो आप लोग आधार का कोई भी अपडेट वगैरह कर सकते हैं। जैसे आप लोग को आधार का मोबाइल नंबर लिंक करना हुआ, ईमेल आईडी लिंक करना हुआ, या बच्चे का न्यू आधार कार्ड बनाना हुआ, डेट ऑफ बर्थ चेंज करना हुआ, यानी कि आधार में बहुत सारे अपडेट होते हैं जो कि कर सकते हो। अब आप लोगों को बताते हैं कि वो कंपनी कौन सा है और उस कंपनी के माध्यम से आप लोग उसका आईडी पासवर्ड कैसे लोगे। तो सबसे पहले आपको कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। हम यहाँ पे गूगल क्रोम ओपन करेंगे। ठीक है, आप लोग कोई भी ब्राउज़र ओपन कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि गूगल क्रोम ही ओपन करना होगा। उसके बाद हम जो इस वीडियो में बताएंगे सेम स्टेप आपको वैसा फॉलो करना है। आप लोग ब्राउज़र कोई भी ओपन कर सकते हो। तो हम यहाँ पे गूगल क्रोम ओपन कर लिए हैं। गूगल क्रोम ओपन करने के बाद हमको गूगल पे सर्च करना है सहज सेवा। ठीक है, सहज सेवा। अगर आप लोग सहज सेवा का पहले से रजिस्ट्रेशन कर दिए हैं और इसका आईडी पासवर्ड नहीं मिला है तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखेगा, आपको आईडी पासवर्ड सौ परसेंट मिलेंगे सिर्फ तीन दिन में ही। तो सहज सेवा हम जैसे ही गूगल पे सर्च करेंगे तो ऊपर में ही इसका वेबसाइट मिल जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे सहज होम है। ठीक है, अगर आप लोग यहाँ पे देखेंगे तो रिटेल सहज डॉट को डॉट इन। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। हालांकि इसका लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम दे दिए हैं, वहां पे क्लिक करके डायरेक्ट आप लोग इसके वेबसाइट पे आ सकती हो। वेबसाइट पे आने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलते हैं और इसमें जो भी न्यू नोटिफिकेशन आते हैं, जो भी अपडेट वगैरह आते हैं, तो आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से सूचित कर दिया जाता है, जो कि आपको यहाँ पे कर्सर के द्वारा दिखाया जाता है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख रही हो। इसमें जितने भी सर्विस है वो सर्विस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। आप लोग इसे रीड भी कर सकते हो। इसका नेटवर्क भी बड़ा है, आप लोग यहाँ पे इसका नेटवर्क भी देख सकते हो, इसका नेटवर्क कितना है। ठीक है, और आप लोग यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देख सकते हो। और अगर आप लोग इसमें देखें तो आपको यहाँ पे लॉगिन का पेज ओपन होके आ जाते हैं, जो कि आपको यहाँ पे लॉगिन करना होता है यूजर नेम और पासवर्ड भर के। तो फिलहाल अगर आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं तो आपके पास यूजर आईडी पासवर्ड नहीं होगा। तो हम इस वीडियो में बताएंगे कि कैसे आपको इसका यूजर आईडी और पासवर्ड लेना है और कैसे आपको इसमें वर्क करना है, कैसे अधार सेंटर मिलते हैं, सारा कुछ आपको इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी मिलेंगे। सो आप लोग इस वीडियो को कहीं पर भी कोई स्टेप मिस नहीं कीजिएगा। ठीक है, तो सबसे पहले अगर आप लोग सहज के ऑफिशियल वेबसाइट पे आते हैं तो आपको ऊपर में ही तीन ऑप्शन मिलते हैं। सबसे पहला ऑप्शन है सहज कॉर्पोरेट, उसके बाद है रजिस्ट्रेशन, उसके बाद है लैंग्वेज। ठीक है, अब यहाँ से लैंग्वेज भी आप लोग चेंज कर सकते हो। जैसे किसी को इंग्लिश समझ में नहीं आती है तो आप लोग डायरेक्ट हिंदी में इस वेबसाइट को पढ़ सकते हो, ठीक है। जैसे किसी को हिंदी समझ में नहीं आती है, ठीक है, किसी को हिंदी समझ में नहीं आ रही है तो इंग्लिश में भी इस वेबसाइट पे वर्क कर सकते हो। तो इसमें लैंग्वेज जो दिया है इससे आप लोगों को बहुत सारे फ़ायदा मिलने वाले हैं। इसमें लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे इंग्लिश, क्योंकि बहुत सारे भाई को हिंदी समझ में नहीं आती है तो हम यहाँ पे इंग्लिश सेलेक्ट कर लिए हैं। इंग्लिश सेलेक्ट करने के बाद हमको ऊपर में एक ऑप्शन मिल रहे हैं रजिस्ट्रेशन का, तो सिंपली हमको रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जैसे न्यू रजिस्ट्रेशन, उसके बाद no registration status, continue registration, how to register. आपको यहाँ पे जो भी कॉलम मिल रहे हैं इसे आप लोग ध्यान से पढ़ेंगे। सबसे पहले हम आपको यहाँ पे लाइन बाय लाइन बता देते हैं कि आखिर इसका क्या काम है। सबसे पहले अगर आप लोग नया आए हैं तो न्यू रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपने रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लिए है, मतलब पूरा रजिस्ट्रेशन कर दिए हो और आपको यहाँ पे स्टेटस दिखाई देंगे। चेक स्टेटस पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे स्टेटस दिखाई देंगे। उसके बाद अगर आप लोग रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, बीच में कहीं पे छूट जाते हैं तो आप लोग कंटिन्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करके उसे कंटिन्यू कर सकते हैं। उसके बाद है how to register, आप लोग रजिस्टर करने के बारे में जान सकते हैं कि कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है। तो चलिए हम लाइव ही दिखाते हैं, तो आपको क्या देखने की जरूरत है how to register पे। तो हम न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे। न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने रजिस्ट्रेशन का फॉर्म ओपन होके आ जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम आपको बता दूं, यहाँ पे जो भी रजिस्ट्रेशन का फॉर्म मिलेंगे वो आपको सही सही भरना होगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे मिल रहे हैं दो ऑप्शन, सहज मित्र का और एरिया ऑपरेटर सेलेक्ट का, उसके बाद रेफरल सहज मित्रा का और उसके बाद डिस्ट्रीब्यूटर आईडी है। तो आपके पास यहाँ पे दो नहीं होगा तो आप लोग इसे ब्लैंक छोड़ देंगे, कुछ भी नहीं भरेंगे, सिर्फ आप लोग यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे सहज मित्र। उसके बाद यहाँ पे जो भी एरियाज है, जैसे आप लोग गांव से हो तो रूरल, अगर आप लोग शहर से है तो अर्बन सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। हम लोग गांव से हैं तो रूरल पे सेलेक्ट कर लिए हैं। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन खुल जाते हैं जिसे आपको फिल करना होगा। चलिए हम एक एक करके बताते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर वेरीफाई करना होगा। मोबाइल नंबर आप लोग यहाँ पे भरोगे, चेक वेरीफाई मोबाइल पे क्लिक करोगे तो आपके मोबाइल में ओटीपी आते हैं, उसे वेरीफाई कर दोगे तो आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई हो जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे ईमेल आईडी भरना है, चेक अवेलेबिलिटी पे क्लिक करके अपना ईमेल आईडी को वेरीफाई कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे व्हाट्सअप नंबर भरना है। अगर ये मोबाइल नंबर आपका व्हाट्सअप नंबर है तो आप लोग सिंपली यहाँ पे टिक कर दोगे, ठीक है। अगर आपका जो भी मोबाइल नंबर आपने यहाँ पे दिए हैं वही नंबर से व्हाट्सअप है तो सिंपली आपको करना क्या होगा, यहाँ पे व्हाट्सअप नंबर पे टिक कर देना, यहाँ पे टिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या भरना है, उसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाते हैं योर नेम एंड डिटेल्स, आपका नाम और डिटेल्स पूरा आपको यहाँ पे भरना होगा। तो चलिए हम बताते हैं कि आगे आपको कैसे भरना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा अपना पैन कार्ड, जो भी पैन कार्ड है वो आप लोग यहाँ पे अपलोड करेंगे, अपलोड पैन कार्ड पे। उसके बाद पैन नंबर आप लोगों को यहाँ पे भरना होगा, ठीक है। यहाँ पे पैन नंबर भरेंगे और जब तक हम यहाँ पे नाम, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी वेरीफाई नहीं करेंगे तब तक पैन कार्ड भी अपलोड नहीं होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे जो भी पैन कार्ड अपलोड करेंगे, ठीक है, आप लोग यहाँ पे ध्यानपूर्वक रखेंगे, पैन कार्ड जो भी अपलोड करेंगे वही पैन नंबर आप लोग यहाँ पे फिल करोगे। पैन नंबर फिल करने के बाद यहाँ पे आपको मिल जाएंगे सॉल्यूशन, आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है मिस्टर, एम आर एस या एम एस जो भी है आप लोग वहाँ सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे फर्स्ट नाम भरना है, जो भी आपका फर्स्ट नाम है वो फर्स्ट नाम आप लोग यहाँ पे भरोगे। चलिए हम बता देते हैं कि फर्स्ट नाम आपको यहाँ पे भरना होगा। उसके बाद लास्ट नाम आप लोग यहाँ पे भरेंगे, मेडन नाम है तो वो भी भरेंगे। जैसे हम आपको बता देते हैं, अगर आपका नाम राहुल कुमार यादव है तो राहुल यहाँ पे लिखेंगे, कुमार यहाँ पे लिखेंगे और यादव यहाँ पे लिखेंगे। मान लीजिए आपका नाम राहुल कुमार है तो राहुल यहाँ पे लिख देंगे, कुमार यहाँ पे लिख देंगे, मिडल नाम नहीं है तो इससे ब्लैंक छोड़ देंगे। ठीक है, कुछ इस तरह से आप लोग नाम भर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएंगे कैलेंडर का। इस कैलेंडर के माध्यम से आप लोग डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे फिल कर सकते हो। उसके बाद आप लोग को यहाँ पे मिल जाएंगे जेंडर का, तो जेंडर आप लोग यहाँ पे सेलेक्ट कर लोगे। उसके बाद मैरिटल स्टेट है, अगर आपका शादी हुआ है तो आप लोग यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। चलिए इस पर क्लिक करेंगे तो सिंगल, मैरिड, डिवोर्स, विंडो, विंडवेट, तो जो भी है आप लोग यहाँ पे सेलेक्ट कर लोगे। तो हम यहाँ पे सिंगल है तो सिंगल सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद नेशनलिटी है तो आप लोग यहाँ पे इंडियन सेलेक्ट रहने देंगे। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे बैंक डिटेल्स ओपन होके आ जाते हैं, जो कि हम आपको यहाँ पे लाइव दिखा रहे हैं। ये आपको यहाँ पे बैंक डिटेल्स ओपन होके आ जाते हैं। तो आपको यहाँ पे बैंक डिटेल्स पूरा फिल करना होगा, जो भी बैंक डिटेल्स है वो फिल करेंगे। आपको यहाँ पे चेकबुक रखना होगा या पासबुक से भी हो जाएंगे, तो चेकबुक पासबुक आप लोग रखेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपलोड डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक करना है। डॉक्यूमेंट्स अपलोड में आप लोग यहाँ पे आधार कार्ड अपलोड करोगे। उसके बाद आप लोग यहाँ पे अपना फोटो वगैरह अपलोड करेंगे। हालांकि इसके बारे में भी वीडियो बना दिए हैं, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है। इसमें रजिस्ट्रेशन करने में कोई भी दिक्कत नहीं है, आप लोग सिंपल तरीके से रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। तो आप लोग इस वीडियो में देखें कि कैसे आप लोग एक सहज सेवा केंद्र लेके और आप लोग यहाँ पे रजिस्टर कर सकते हो। अब जानते हैं कि इसका आईडी पासवर्ड कैसे मिलता है। तो आप लोग जैसे ही रजिस्ट्रेशन करोगे तो आपको यहाँ पे एक रेफरेंस नंबर मिलेगा। ठीक है, तो रेफरेंस नंबर मिलेगा तो आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन स्टेटस पे क्लिक करना है। रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करोगे तो एप्लीकेशन आईडी भरना है। एप्लीकेशन आईडी भरोगे तो सबमिट कर दोगे। सबमिट कर दोगे तो आपका यहाँ पे चेक हो जाएगा कि आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हुआ है या नहीं हुआ है। नहीं तो आप लोग यहाँ पे कॉन्टैक्ट अस पे क्लिक करके यहाँ पे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो कि आपका आईडी अप्रूव क्यों नहीं हो रहा है। ठीक है, तो कुछ इस तरह से आप लोग यहाँ पे सहज सेवा का आईडी ले सकते हैं। सहज सेवा का आईडी लेने के बाद आपको इतना आसानी से अधार सेंटर नहीं मिलते हैं। अधार सेंटर लेने के लिए आपको कुछ टर्म एंड कंडीशन है जिसे फॉलो करना होगा। अगर आप लोग उसे फॉलो करते हैं तो आपका आईडी पासवर्ड मिल जाएंगे। ठीक है, जो कि जिससे आप लोग आधार का काम कर पाओगे। तो चलिए गाइस, इस वीडियो में इतना ही। अगर आप लोग इससे नेक्स्ट वीडियो देखना चाहते हैं जिसमें हम बताएंगे कि सहज सेवा को लॉगिन करके इसमें कौन-कौन सा सर्विस है, उसके बाद इसके द्वारा आप लोग आधार का काम कैसे लेंगे, अगर इस पर भी वीडियो देखना चाहते हैं, हालांकि ये वीडियो बहुत बड़ा हो चुका है इसीलिए हम दूसरा वीडियो इसमें ऐड नहीं कर रहे हैं। तो दूसरे वीडियो के बारे में अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो इस वीडियो में ज़रूर कमेंट करेंगे नीचे में, तो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा कि कैसे आप लोग सहज के द्वारा आधार का काम ले सकते हो। चलिए गाइस, इस वीडियो में इतना ही। आशा करते हैं कि इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी मिल गया होगा। तो मिलेंगे कोई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।